हेलो दोस्तों, जय श्री राम, नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। आप सभी दोस्तों को बहुत बहुत स्वागत करते हैं। 26 जनवरी की हार्दिक शुभकामनाएँ, गणतंत्र दिवस की हार्दिक शुभकामनाएँ। सभी दोस्तों को यह सूचित करते हुए बहुत खुशी हो रही है कि आप लोगों के बताए हुए लोकेशन की ज़मीन आ गई है। बहुत से लोगों का कमेंट आया था, लगभग 100-200 कमेंट आ गया था कि सर उत्तर प्रदेश के बिजनौर ज़िले की ज़मीन लेकर आइए। तो हम आप लोगों के लिए बिजनौर ज़िले की ज़मीन हमें मिल चुकी है। 26 जनवरी के महोत्सव पर आपको बहुत ही सस्ती इस ज़मीन को हम दिलाने वाले हैं। तो अगर आप लोग इस चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब करके साथ में बेल आइकन की घंटे को भी ऑल पर प्रेस कर सकते हैं, ताकि हमारी हर वीडियो का नोटिफिकेशन आप लोगों के पास बराबर पहुंचता रहे। तो चलिए हम आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं कि यह ज़मीन कितनी है और किस रेट में आपको मिलने वाली है। तो सबसे पहले आपको बताना चाहूँगा, अगर वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, नहीं तो आप हमारे वीडियो वीडियो में खो जाओगे तो आप वीडियो को लाइक नहीं करोगे। तो चलिए हम वीडियो को स्टार्ट कर ही देते हैं। तो यहाँ पर आपको बिजनौर ज़िले में ज़मीन मिल जाती है। इसका जो राज्य है आपको उत्तर प्रदेश में मिल जाता है। इसकी जो तहसील है आपको बता दूँ, तहसील इसका धामपुर है। जी हाँ साथियों, धामपुर इसका तहसील है और इसका जो ब्लॉक है, ब्लॉक भी आपको धामपुर मिल जाता है। बात करें यहाँ पर ज़मीन के बारे में, टोटल ज़मीन कितना है, तो टोटल आपको ज़मीन यहाँ पर मिल जाता है 124 एकड़। जी हाँ साथियों, 124 एकड़ आपको यहाँ पर ज़मीन मिल जाता है। इसके पहले आपको ज़मीन देखें, उससे पहले मैं आपको बता दूँ कि अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए, अपने दोस्त या रिश्तेदारों में भी वीडियो को शेयर कर दीजिए। यहाँ पर आपको बता दूँ होने वाली फसल के बारे में, तो यहाँ पर होने वाली जो फसल है, मुख्य फसलें यहाँ पर सरसों की हैं, जो कि आप देख सकते हैं पूरे खेत में आपको सरसों ही सरसों नज़र आने वाली है। कुछ खेतों में आपको गेहूँ मिल जाएगी, नहीं तो हर खेत में यहाँ पर आपको सरसों की खेती ही नज़र आने वाली है, क्योंकि यहाँ पर सरसों की खेती बहुत ही ज़्यादा अच्छी होती है। यहाँ पर बात करें होने वाली पानी के साधन के बारे में, तो पानी के साधन के लिए आपको ज़मीन के मालिक का खुद का समरसेबुल, चार चार समरसेबुल है, तो आप समरसेबुल से इनके सिंचाई कर सकते हैं। यहाँ पर पानी का साधन के लिए आपको बता दूँ कि यहाँ के इसका वाटर लेवल क्या है, तो वाटर लेवल आपको यहाँ पर एक सौ पचासी फीट पर आपको यहाँ पर फुल वाटर लेवल मिल जाता है, जो कि काफ़ी अच्छा पानी देता है, काफ़ी स्वादिष्ट पानी देता है। और यहाँ पर आपको बता दूँ एक एकड़ में टोटल कुल कितने बीघे होते हैं, तो टोटल यहाँ पर आपको एक बीघे में, एक एकड़ में आपको यहाँ पर डेढ़ बीघा मिल जाता है, यानी एक दशमलव छप्पन बीघा। डेढ़ बीघा से भी ज़्यादा आपको यहाँ पर एक एकड़ में मिल जाता है। यहाँ पर इसकी अगर हम बात करें एक विश्व में टोटल कितनी ज़मीनें होती हैं तो यहाँ पर तेरह सौ पचास स्क्वायर फीट आपको यहाँ पर ज़मीन मिल जाता है। जी हाँ साथियों, तेरह सौ पचास स्क्वायर फीट आपको यहाँ पर टोटल ज़मीन मिल जाता है एक बीघे में, एक विश्व में। और यहाँ पर आपको बता दूँ कि ज़मीन के मालिक का नाम क्या है तो ज़मीन के मालिक जो हैं एक गर्ल हैं जो इनकी जो कि लड़की हैं, इनका नाम जो है नीलम दुबे है। जी हाँ साथियों, ज़मीन के मालिक इनका नाम है नीलम दुबे और यह पंडित जाति से बिलोंग करती हैं। बात करें यहाँ पर ज़मीन के मालिक इनका मोबाइल नंबर के बारे में तथा उनके इस ज़मीन के रेट के बारे में तो ज़मीन का रेट बताने से पहले आपको बता दूँ कि यहाँ से तहसील की दूरी कितनी है। तो तहसील की दूरी लगभग आपको यहाँ पर छः किलोमीटर पड़ जाता है। मेन चौराहा की दूरी की बात करें तो लगभग आपको 800 मीटर की दूर पर मेन चौराहा मिल जाता है, जो कि वहाँ पर आपको आपके ज़रूरत के हिसाब से आपको सारी ज़रूरत वाली चीज़ मिल सकती है, क्योंकि बहुत ही बड़ा चौराहा है, टेंपो स्टैंड और बस स्टैंड सब चीज़ वहाँ पर आपको मिल जाता है। तो यहाँ पर आपको बता दूँ ज़मीन का रेट क्या होने वाला है। तो ज़मीन का रेट यहाँ पर आपको बीस हज़ार रुपये प्रति एकड़ के हिसाब से दिया जाएगा। जी हाँ साथियों, बीस हज़ार रुपये प्रति एकड़ के हिसाब से दिया जाएगा। आपको यहाँ पर एक दो एकड़ नहीं मिलने वाला है ज़मीन। यहाँ पर आपको लगभग आपको यहाँ पर पचास एकड़, दस एकड़, बीस एकड़ ऐसे ज़मीन आपको मिल सकता है। तो अब हम बात कर लेते हैं मालकिन के मोबाइल नंबर के बारे में। तो मालकिन का मोबाइल नंबर अगर आप पाना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको एक लिंक मिल जाएगा। वहाँ पर आपको लिखा रहेगा कि ज़मीन के मालिकिन का मोबाइल नंबर पाने के लिए इस लिंक पर क्लिक करें। तो वहाँ पर जैसे ही आप क्लिक करोगे तो हमारे एक नेक्स्ट यूट्यूब चैनल पर पहुँच जाएगा, जहाँ पर आपको लिखा रहेगा property all seller YouTube channel. जहाँ साथियों वहाँ पर लिखा रहेगा प्रॉपर्टी सेलर इंडिया। तो प्रॉपर्टी सेलर इंडिया को सब्सक्राइब भी कर देना आप लोग। उसके बाद जो वीडियो चलती रहेगी उसी में आपको मालकिन का मोबाइल नंबर दे दिया जाएगा। तो आप मालकिन के मोबाइल नंबर पाने के बाद आप सुबह दस बजे से शाम को छः बजे के बीच में ही आप उनसे कॉल पर बात कर सकते हैं। अगर रात में वीडियो देख रहे हैं तो रात में कृपया कॉल ना करें, क्योंकि सभी दर्शकों से आप निवेदन करना चाहता हूं कि किसी के पास रात में कॉल ना करें। अगर रात में कॉल करते हैं तो आपको तो ज़मीन के मालिक जो होते हैं मोबाइल स्विच ऑफ कर सकते हैं। तो अगर मोबाइल स्विच ऑफ करे रहेंगे तो आप यह कहोगे कि सर ज़मीन के मालिकिन का या फिर मालिक का मोबाइल नंबर स्विच ऑफ क्यों है। तो मैं इसीलिए आपसे बार बार निवेदन करना चाहता हूं कि रात में किसी के पास कॉल ना करें, सिर्फ आपको दिन में दस बजे से आपको चार पाँच बजे के बीच में ही आप ज़मीन के मालकिन से संपर्क कर सकते हैं। तो हमें आशा नहीं, पूरा उम्मीद विश्वास है कि आप लोग मेरे बताए हुए जानकारी को समझ गए होंगे और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके साथ में बेल आइकन की घंटी को ऑल पर प्रेस कर सकते हैं। तो फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।